Hello all and welcome to Recognition IAS. Geography optional classes में हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं पेपर टू की जो डिस्कशन रह गई है और एग्रीकल्चर टॉपिक हम लोग डिस्कस कर रहे थे, उसमें कुछ टॉपिक्स छूट गए थे तो उसको हम लोग फटाफट कंटिन्यू करते हैं और कोशिश करते हैं कि नेक्स्ट वीक तक आपकी सारी भी जितनी भी geography है उसको ख़त्म कर दिया जाए। तो फटाफट शुरू करते हैं। स्टार्ट करने से पहले कुछ डिटेल्स हैं और कोर्स डिटेल्स हैं, जैसे कि Advanced Geography Course वगैरह हो गई जो कि 2020 और 2021 के लिए ओपन हो रखी है। So interested one can join. इसके अलावा Test Series भी अवेलेबल है, so you can again join. इसके अलावा GS के भी कोर्सेज या फिर GS के Test Series या फिर ई गुरुकुल प्रोग्राम के लिए अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो फिर आप ज्वाइन कर सकते हैं, इनरोल कर सकते हैं। इनरोल करने के लिए जो सजेशन में आप वीडियोस देख सकते हैं ये गुरुकुल प्रोग्राम की ओरिएंटेशन की, या फिर आप ईमेल कर सकते हैं अधिक जानकारी के लिए। सिलेबस वाइज अगर देखे जाए तो एग्रीकल्चर में we have this much of the syllabus, जहां पर कुछ टॉपिक्स हम लोगों ने कंप्लीट किए हैं, कुछ टॉपिक्स हमारे रह गए हैं। इसमें हम लोग फिलहाल डिस्कस करने वाले हैं हमारा ये दोनों topic, institutional factor, land holding को लेकर के और लैंड टेन्योर को लेकर के और लैंड रिफॉर्म्स को हम लोग फटाफट डिस्कस करते हैं इस लेक्चर में। सबसे पहले देख लेते हैं कि आखिर में लैंड का किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन है इंडिया में, या फिर लैंड की यूटिलाइजेशन किस तरीके से है। इंडिया में अगर बात किया जाए तो देखिए इंडिया की geography, यहाँ की टोपोग्राफी, यहाँ की सॉइल, यहाँ की ड्रेनेज सिस्टम और यहाँ की जो क्लाइमेट है वो कुछ इस तरीके से है कि agriculture is a kind of blessing for India. यहाँ पर किसी भी इलाके में आप चले जाइए, आप एग्रीकल्चर पाएंगे ही पाएंगे, चाहे वहाँ पर किसी भी तरीके के क्रॉपिंग्स वगैरह या जो भी प्रोड्यूस हो रहा हो, that is different thing, लेकिन एग्रीकल्चर इज द एक्टिविटी जो कि हर जगह पर लगभग होती है because of the geographical conditions of the region. यहाँ पर देखें तो in as in all the countries India का जो लैंड है is put to various uses. The utilization of land depend upon physical factors, जैसे कि जो कि यहाँ की geography हो जाएगी। इसके अलावा ह्यूमन फैक्टर पर भी डिपेंड करता है किस तरीके की ऑक्यूपेशन की जा रही है लोगों के द्वारा। There are spatial and temporal differences in land utilization due to continued interplay of physical and human factor. Total अगर इंडिया के ज्योग्राफिकल एरिया के बारे में बात करें तो this is the area. Stats के हिसाब से अगर land utilization that is available उसके बारे में बात करें तो we have 306.05 million hectare. अब देखिए जो डिटेल्स हम लोग बातें कर रहे हैं उसमें कई सारे फैक्चुअल डिटेल्स आएंगी, कई सारे डेटा वगैरह आएंगे, तो आपको देखिए डेटा याद कर लेना है। And this data is really very important for your examination point of view, क्योंकि जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस टॉपिक से वो पूछा जाता है सीधे स्टेटस बताइए या फिर अकाउंट। तो इस तरीके से जब भी अगर आपको डेटा लिखने को पूछा जाएगा तो आपको डेटा लिखना पड़ेगा, that is actually required thing here.
अगर हम लोग देखें तो हमारे पास एग्रीकल्चर में कई तरीके के लैंड आते हैं। जैसे एक होता है जिसको बोलते हैं नेट सोन एरिया, इसी तरीके से हमारे पास आती है कल्चरेबल वेस्ट लैंड का एरिया, फैलो लैंड का एरिया। तो इस तरीके से हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स हो जाते हैं, ठीक है। तो इस डिफरेंट डिफरेंट जो टाइप्स होते हैं उनके हम लोग जरा फटाफट देख लेते हैं कि क्या स्टेटस है, कितना परसेंटेज है, घट रहा है या बढ़ रहा है, क्या हो रहा है और एग्रीकल्चर किस टाइप से वहाँ पर की जा रही है। नेट सोन एरिया में देखा जाए तो देखिए नेट सोन एरिया का मतलब होता है किसी एक सीजन में कितना एरिया यूज किया जा रहा है क्रॉपिंग के लिए, यही होता है नेट सोन एरिया। अब देखिए यहाँ पर दो कंसेप्ट होता है अगर टेक्निकल वाइज समझे। एक होती है जिसको बोलते हैं ग्रॉस सोन एरिया या ग्रॉस क्रॉपिंग एरिया भी बोलते हैं इसको, और दूसरी होती है जो नेट एरिया होती है, ठीक है, नेट एरिया। इकोनॉमिक्स में भी आप लोगों ने पढ़ा होगा ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ठीक है, और इसी तरीके से नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट एनडीपी। दोनों में क्या डिफरेंस होती है? दोनों में डिफरेंस होती है कि एनडीपी में आप डिप्रिसिएशन को भी काउंट करते हैं। सेम वही यहाँ पर भी चीज़ें हैं। ग्रॉस का मतलब ये होता है कि आप पूरे लैंड को देख रहे होते हैं कि एक साल में या सीजन में कितने सीजन में इसको यूज किया जा रहा है। नेट सोन एरिया में क्या होती है कि सिंगल सीजन में आप कितना लैंड यूज कर पा रहे हैं, यही होता है दोनों में difference, main difference. Cropped area in a year, एक साल में कितना क्रॉपिंग हो रही है under consideration is called as net sown area. This area has a special significance in agricultural country like in India because agricultural productivity largely depend करती है टाइप ऑफ लैंड पे, कितनी टाइप ऑफ क्या लैंड की टाइप है। There is an urgent need to increase the net sown area for meeting the food and other requirement of rapidly increasing population in India. Even हमारे माल्थस साहब भी बोलते हैं यही सेम चीज़। माल्थस साहब के भी यही कहना है कि हमारी जो पॉपुलेशन है वो कुछ जीपी के तरीके से बढ़ती है, पैराबोलिक पाथ अपनाती है, और जबकि जो रिसोर्स है हमारी वो एपी के तरीके से अब बढ़ती है, यानी लीनियर पाथ अपनाती है। तो एक पॉइंट ऐसा आता है जहाँ पर जो इतनी पॉपुलेशन है वो अब फूड रिसोर्स नहीं पा रही है, जिसके कारण से हमें या तो इस फूड रिसोर्स को बढ़ाना पड़ेगा या फिर पॉपुलेशन को घटानी पड़ेगी। और वही यहाँ पर भी चीज़ें कही जा रही हैं कि हमें रैपिडली इंक्रीजिंग पॉपुलेशन को फीड करने के लिए हमें एरिया बढ़ाना पड़ेगा, और एरिया बढ़ा करके हम अपनी फूड की जो प्रोड्यूस है उसको हम बढ़ा सकते हैं और उसके थ्रू हम आगे बढ़ सकते हैं। It is heartening to note that net sown area increase की गई है। अगर हम लोग डेटा में देखें तो इंक्रीज किया गया है फ्रॉम 118.7 मिलियन से 142। तो ये इंक्रीज काफ़ी सिग्निफिकेंट है, काफ़ी बड़ा इंक्रीज हमें देखने को मिला हुआ है। लेकिन देखिए this is not sustainable because the kind of inputs that we are applying on the raw field, जो भी हम लोग रॉ फील्ड पे जो भी चीज़ें अपना रहे हैं, कहीं ना कहीं वो अपने आप में एक सस्टेनेबल नहीं है, वो प्रॉब्लमेटिक ही है। Thus there had been an increase in about 20% of the net sown area in about half a century from 50, 51 to 1998 to 1999. In fact आगे भी कंटिन्यूअसली हम लोग इंक्रीज ही करते जा रहे हैं। The percentage of net sown area to uh, total reporting area also increased from 42 to uh, 46. तो 42 से 46% हम लोगों ने कर लिया है। डेटा देखिए थोड़ा सा पुराना जरूर है, but again this is relevant. Even हम लोगों ने आगे एक फोटोग्राफ भी लगाया हुआ है, उस फोटोग्राफ से भी आप चीज़ों को देख सकते हैं। This has been taken from the government data, तो इस वजह से आपको इस तरीके के कंटेंट मिल जाएंगे। However the net sown area decline slightly, net sown area जो है वो स्लाइटली डिक्रीज हुआ है, and this is not a healthy trend and must be checked at all cost. Net sown area account for about 46% of total reporting area of India against the world average. अब देखिए होता क्या है कि वर्ल्ड में अगर देखें तो किसी भी कंट्री के पास इतनी ज़मीन, इतना नेट सोन एरिया नहीं है जितना इंडिया के पास है। अब देखिए एक छोटी सी चीज़, कुछ डेटा आप इसमें से याद करिएगा, बाकी सारा डेटा याद करने की ज़रूरत नहीं है। Even this is not humanly possible कि आप हर एक डेटा याद रख सकें, लेकिन कुछ डेटा आप याद रखिएगा, जैसे नेट सोन एरिया का ओवरऑल क्या परसेंटेज है, कितना एरिया है एब्सोल्यूट एब्सोल्यूट टर्म में, कितना इंक्रीज हो रहा है, तो डेटा याद कर लीजिएगा, कितना डेटा मतलब कितना परसेंटेज जो है वो इंक्रीज हुआ है। This is much higher than 40% in US. अगर वर्ल्ड वाइड अगर हम लोग देखें तो this will be important statement, इसको याद कर लीजिएगा आप लोग कि ये जो इंडिया में है वो 40% यूएस से ज़्यादा है, 25% रशिया से ज़्यादा है, 16% ब्राज़ील से ज़्यादा है एंड 6% कनाडा से। तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो इंडिया में जो नेट सोन एरिया है वो काफ़ी ज़्यादा ही हाई लेवल पे है, मतलब कि एग्रीकल्चर वाइज हम लोग के पास काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ हैं that we can grow. लेकिन अगर वही प्रोड्यूस वाइज बात करें तो हम लोग काफ़ी पीछे हो जाते हैं, चाइना से भी पीछे हो जाते हैं in fact. And per capita yield के बारे में बात करेंगे तो इन सारे जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं उनकी यील्ड ज़्यादा निकल के आती है और हमारी यील्ड काफ़ी कम है। यानी कहीं ना कहीं हमारे यहाँ पे प्रोड्यूस से आगे जो स्टेप होती है उसमें कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम है। हार्वेस्ट के बाद आफ्टर हार्वेस्टिंग जो कुछ दिक्कतें हैं उसको सॉल्व करने की ज़रूरत है। मध्य प्रदेश में अगर बात करें तो नेट सोन एरिया काफ़ी ज़्यादा है, it is about 13.89% of total reporting net sown area of India. तो आप देख सकते हैं 20 एंड स्टेट में 13%, 13 क्या नियर अबाउट 14% एक सिंगल स्टेट का ही कंट्रीब्यूशन है। इसी तरीके से महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, तो मतलब कई सारे स्टेट हैं जो बड़े-बड़े स्टेट हैं जहां पर एग्रीकल्चरल एक्टिविटी मेनली करी जाती है। अब जैसे बिहार का भी पोर्शन एक्चुअल में बिफोर पार्टीशन झारखंड जब अलग नहीं हुआ था तो काफ़ी सिग्निफिकेंट पोर्शन में था, लेकिन झारखंड के अलग हो जाने की वजह से वहाँ पर इंडस्ट्रियल एक्टिविटी, माइनिंग वगैरह वर्क ज़्यादा होता है और बिहार में जो एग्रीकल्चर होती है वो काफ़ी लो अमाउंट हो गई है क्योंकि एरिया ही कम हो गया है।
आगे अगर बात करें तो it may be noted that agricultural prosperity does not depend on does not depend as much as on the total net area, net sown area, as it does on the percentage of net sown area to the whole reporting area. There are large variation in the proportion of net sown area to total reported area from one state to another. Punjab to Haryana सीधी सी बात है, जहाँ पर ज़्यादा एग्रीकल्चरल हो रही होगी, जहाँ पर ज़्यादा नेट सोन एरिया की रिपोर्टिंग हो रही होगी, तो वहाँ पर हमें ज़्यादा ही एरिया भी मिल रहा होगा, ठीक है। तो ये केस यहाँ पर दिखाया गया। तो जो स्टेट्स जैसे कि जो प्राइमरी एग्रीकल्चरल स्टेट है, ग्रीन रिवोल्यूशन वाले स्टेट्स हैं, वहाँ पर हमें ऑब्वियस ही बात है कि ज़्यादा रिपोर्टिंग एरिया मिलेगा, and that is the case. और वही अगर अरुणाचल प्रदेश वगैरह में बात करेंगे तो बहुत ही कम है, क्योंकि माउंटेनियस इलाके हैं, हिमालयन एरिया आ जाता है। तो ये काफ़ी जनरल सा एक ट्रेंड है, जब जनरल सा एक आइडिया है जिसके बेसिस पे आप लोग समझ सकते हैं। The main thing here was कैसे आप चीज़ों को लिंक कर रहे हैं। बाकी जो large portion of the net sown area है वो ऑब्वियस सी बात है ग्रेट प्लेन्स के ही पास में होगा, जैसे कि सतलज हो गई, गंगा प्लेन हो गई, गुजरात प्लेन हो गई, काठियावाड़ प्लेटू हो गई, महाराष्ट्र प्लेटू, वेस्ट बंगाल। तो ये सारे एरियाज जो होते हैं वो मेनली कल्टिवेटेड एरिया के अंतर्गत आते हैं। This is largely due to gentle slope of land, fertile alluvial black soil, favourable climate और जितनी भी एग्रीकल्चर को यूज़ में, एग्रीकल्चर फेवरेबल जितनी भी चीज़ें होती हैं उसके थ्रू हम लोग कह सकते हैं कि ये इलाका ज़्यादा एग्रीकल्चरली फेवर्ड है, एंड that is why ये जो भी एरिया आया हुआ है वो वहाँ पर एग्रीकल्चर करना ज़्यादा अच्छा होगा, एग्रीकल्चरल लैंड ही होगी। आगे अगर बात करें तो कुछ ऐसे एरियाज भी होते हैं जहाँ पर हम एक से ज़्यादा बार एक साल में सो कर सकते हैं, यानी कि उस पर हम फसल उगा सकते हैं। इसको बोलते हैं हम लोग नेट सोन एरिया का ही ग्रॉस सोन एरिया एक तरीके से बोल सकते हैं। एक साल में हम कई बार यूज़ कर रहे हैं जब उसे। तो जैसा कि नेम बताता है कि area is grown more than one crop in a year, this accounts for about 34.3% of the net sown area and 16% of total reporting area of the country. Total reporting area का मतलब ये होता है कि कितना एरिया में हमें मिल रहा है ओवरऑल, ठीक है। और नेट सोन एरिया का मतलब होता है कि सीधी सी बात है कितना हम एक तरीके से लैंड यूज़ कर रहे हैं एग्रीकल्चर के लिए। This type of area comprise of land which rich fertile soil and regular water supply. It is clear that percentage of area sown more than once is rather low in India as a whole. सीधी सी बात है यहाँ पर जो है कम होती है, यानी कि यहाँ पर क्या है, या तो एक सीजन ये लोग खाली छोड़ रहे हैं या फिर ऐसी क्रॉपिंग की यूज़ की जा रही है जो एनुअल क्रॉप्स हैं, जैसे कि शुगर केन वगैरह, मतलब कि आपकी यहाँ शुगर केन वगैरह, ये सब जो है वो एनुअल क्रॉप्स होती हैं। This is attenuated to infertile soil deficiency of moisture, inefficient, uh, use of manure and fertilizer. This type of land is of special significance since almost all the arable land has already been brought under plow. The only course left to increase the agricultural production is to increase the intensity of cropping. अब जैसे हमारे यहाँ पर क्या है कि हम लोगों ने इनपुट के नाम पर लगभग लगभग हर एक चीज़ यूज़ कर लिया, इरिगेशन यूज़ कर लिया, high yield variety seed use कर लिया, फर्टिलाइज़र यूज़ कर लिया, पेस्टिसाइड यूज़ कर लिया, जितने भी इनपुट्स हो सकते हैं वो यूज़ कर लिया हम लोगों ने।
लेकिन अब जो चीज़ की जा सकती है और यही इंक्रीज़ करने के लिए यही की जा सकती है कि हम इंटेंसिटी को बढ़ाएँ, जैसे रिले क्रॉपिंग वगैरह करना शुरू कर दें हम लोग, या फिर एक तरीके से जो मल्टी क्रॉपिंग होती है उसको हम लोग करना शुरू कर दें। तो ये चीज़ ज़रूरी होती है, कॉम्बिनेशन में हमें करना ज़रूरी हो जाएगा अगर हम अपने नेट सोन एरिया को एक से ज़्यादा बार यूज़ करना चाहते हैं तो। उसके पीछे कारण ये है कि हमारे पास जैसे क्या है कि गेहूँ के साथ अगर हम लेग्यूम क्रॉप लगा देते हैं, सरसों वगैरह लगा देते हैं, तो उससे जो सॉइल मॉइस्चर है या सॉइल की जो भी न्यूट्रिएंट्स हैं, नाइट्रोजन है, ये सब वापस से फिक्स हो जाते हैं और फिक्स होने के बाद सीधी सी बात है आप उसको वापस से यूज़ में ले आ सकते हैं। अब ऐसा होता क्या है कि एक से दो साल के लिए, जैसे मान लीजिए आपने तीन साल लगातार खेती की, फिर एक साल आपको छोड़ना पड़ता है। हिस्ट्री में मुगल टाइम जब चलता था उसको बोलते थे परती, परती करना, या फिर इसी को बोला जाता है अपने geography टर्म में कि ये फैलो लैंड छोड़ा गया, एक साल के लिए छोड़ दिया गया है, एक साल के लिए, दो साल के लिए वापस से, ताकि इसके अंदर में जो भी न्यूट्रिएंट है, जितनी भी चीज़ें ज़रूरी हैं वो रीबिल्ड हो जाएँ। तो इस कारण से क्या होता है कि सॉइल की फर्टिलिटी मेंटेन रहती है और फिर आगे जब क्रॉप लगाते हैं तो फिर वो हाई यील्ड क्रॉप देता है। Large tracts of Indo-Ganga plain in Punjab, Haryana, Uttar Pradesh and Bihar in the coastal region have large percentage of area sown more than once, क्योंकि सीधी सी बात है इस इलाके में these areas are actually been blessed because, uh, blessed for agriculture, क्योंकि यहाँ पर जितनी भी रिक्वायरमेंट, मतलब जो सॉइल है बेसिकली एक तो तराई सॉइल मिल जाती है, वैसे ही वाटर इरिगेशन के लिए काफ़ी अच्छा हो जाता है, प्लस वाटर की अवेलेबिलिटी, सॉइल जो है वो एलुवियल सॉइल मिल जाती है, that is again good for agriculture. तो इस वजह से क्या है कि हमें इस इलाके में काफ़ी अच्छी एक कंडीशन मिल जाती है जिसके कारण से हम ज़्यादा एग्रीकल्चर कर पाते हैं। फॉरेस्ट वाइज अगर बात किया जाए तो देखिए कुछ ऐसे एरियाज होते हैं जहाँ पर देखिए फर्टिलिटी नहीं के बराबर होती है, they are not good, but यहाँ पर क्या होती है फॉरेस्ट अच्छी खासी हो जाती है। जैसे क्या है कि कुछ इलाके होते हैं जहाँ पर ह्यूमस नहीं होता है, लेकिन वहाँ पर फॉरेस्ट बड़े अच्छे उग जाते हैं। इनफैक्ट आप लोगों को देखा होगा इक्वेटोरियल एरियाज में क्या है कि जो फॉरेस्ट होते हैं वो लेयर्स में होते हैं और वो लंग ऑफ the, a, अर्थ भी बोले जाते हैं क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट होते हैं। लेकिन वहाँ के अगर सॉइल को अगर आप देखेंगे तो उसमें ह्यूमस नहीं होता है, फर्टिलिटी नहीं होती है। So that is the thing, ठीक है। फॉरेस्ट में अगर बात करें तो forest area is increased considerably, सीधी सी बात है आप लोगों ने फॉरेस्ट रिपोर्ट में भी देखा होगा। Forty five point, forty point four five million hectare 1950 से 69 मिलियन हेक्टेयर में कन्वर्ट हो चुकी है। 70% इंक्रीज करीब करीब देखा गया है। However 22.23% of forest land in the total reporting area is not sufficient for a tropical country, क्योंकि हम लोग कोशिश ये किए हैं कि 33% हम लोग अपनी एग्रीकल्चरल मतलब जितने भी लैंड है उसका 33% हम लोग फॉरेस्ट के अंतर्गत कर लें, और ये हमारे फॉरेस्ट रिपोर्ट में भी, फॉरेस्ट पॉलिसी रिपोर्ट में भी कहा गया है, ये भी आपको ध्यान रखना है। This will require massive tree plantation and vigorous restriction on the reckless felling of trees. According to expert committee recommendations, much of the area reclaimed from the forest for agriculture should be retired from a cultivation and brought back under forest. तो हमें क्या है, जो भी एरिया है, जैसे क्या है, एक तरफ तो एरिया निकल जा रहा है अर्बनाइजेशन के लिए, दूसरी तरफ क्या है कि एग्रीकल्चर के लिए भी जो है एरिया चाहिए ही चाहिए। तो नेट सोन एरिया को डिस्टर्ब आप कर नहीं सकते हैं क्योंकि भाई उस पर एग्रीकल्चर होती है। अब बचा क्या, फॉरेस्ट का एरिया। तो फॉरेस्ट के एरिया को कटिंग कर करके फिर इस तरीके के, अ, अर्बनाइजेशन वगैरह की जाती है। तो अल्टीमेटली फॉरेस्ट का जो परसेंटेज है वो लगातार गिरते जाता है। लेकिन जब गवर्नमेंट ने देखा कि नहीं यार गड़बड़ हो रहा है, काम जो है वो सही नहीं जा रहा है, इन्वायरमेंट काफ़ी ज़्यादा प्रदूषित हो जा रहा है, तो इस कारण से इन्होंने फिर अल्टीमेटली पॉलिसीज़ बनाई और अल्टीमेटली ये ध्यान देना शुरू हुआ कि यार urbanisation on the verge of deforestation, this is not a good step, ये हम काम नहीं कर सकते, हमें फॉरेस्ट को भी बढ़ाना होगा और हमें अर्बनाइजेशन जो करनी है वो एक प्लान्ड अर्बनाइजेशन करनी है। और इस कारण से रीजनल डेवलपमेंट प्लानिंग ये एक नया टर्म निकल के आया था, एक नया टॉपिक निकल के आया था जो कि हम लोग पढ़ेंगे आगे, ठीक है। आगे अगर बात करें कि कौन सी ऐसी लैंड है जो अवेलेबल नहीं होती है कल्टीवेशन के लिए, तो कई सारी होती हैं, जैसे कल्चरेबल वेस्ट लैंड होती है, फैलो लैंड होती है, इनफर्टाइल लैंड होती है। तो हमारे पास कई तरीके की लैंड होती है जो कि एक्चुअली कल्टीवेशन के लिए अच्छी नहीं होती है। तो यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट चीज़ें लिखी गई हैं दो कैटेगरी में, एक है जो नॉन एग्रीकल्चरल एरिया या लैंड हो गया और दूसरा जो बैरन या अनकल्टिवेबल वेस्ट लैंड हो गई है। The area put under non agricultural use, जैसे कि यहाँ पर विलेज, टाउन, अर्बनाइजेशन, रेलवेज या जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह बनाना होता है हम लोग यहीं पर बना लेते हैं। और दूसरे जो, अ, कह लीजिए कि बैरन या अनकल्टिवेबल होते हैं उसको रखा जाता है कि हाँ ठीक है, एक साल, दो साल, तीन साल, पाँच साल में वापस ये फर्टाइल हो जाएगा, then we will put agriculture on it. Barren land cover all the barren uncovered lands, uncultivated land in the moisture and hill slope, desert and rocky areas. These area cannot be brought under plow except at high input cost with possible low returns. The amount of this land has been variable right from, मतलब हर समय ही जो है वो एक वेरिएबल रहा है, ऐसे कुछ कॉस्ट हम नहीं बता सकते हैं। लैंड जो कि कल्टीवेशन के लिए नहीं है वो 13.8% नियर अबाउट द एरिया है। And, uh, this amount of land in category is in mainly in Andhra Pradesh, followed by Rajasthan, Bihar, Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, ये सारे इलाके में पाए जाते हैं। इसके अलावा देखिए कुछ पास्चर लैंड भी होते हैं जो परमानेंट पास्चर्स होते हैं, जहाँ पर भेड़ बकरियों या फिर एनिमल हस्बेंड्री वाले लोगों को खाने खिलाने के लिए छोड़ दिया जाता है। तो ये बेसिकली ग्रेजिंग लैंड्स होते हैं और ये करीब करीब 11 मिलियन हेक्टेयर है इंडिया में। तो ये सारा डेटा जो दिया गया उसको याद कर लीजिएगा, या फिर अगर आपके पास माजिद हुसैन बुक है तो वहाँ पर एक टेबल दी हुई है, उस टेबल में आपको जितना भी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं उस सबका डेटा दिया हुआ है एक सिंगल टेबल में। So I would recommend you to memorise that table, उसको रट्टा मार लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है और काफ़ी काम में आपके आएगा, ना सिर्फ सिर्फ इस geography में बल्कि एसे राइटिंग या फिर gs में भी आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा, क्योंकि this topic is also relevant for economics chapter also. ठीक है, This amount to about 4% of the total reporting area of country. Grazing take place mostly in forest and other cultivable land. अब सीधी सी बात है, एक तरफ अगर आप एग्रीकल्चर में जाएंगे तो वहां पर किसान कहेगा कि यार अगर मेरा ज़मीन लिए तो हम धरने बैठ जाएंगे। दूसरी तरफ अर्बनाइजेशन के लिए गवर्नमेंट लगातार वादे पे वादे की जा रही है, तो अब वो ज़मीन लाएंगे कहाँ से? तो एक तरीका हो सकता है चलो भाई फॉरेस्ट को काट देते हैं, तो इंटरनेशनल कम्युनिटी भारत के सिर पर चढ़ जाएगी कि भैया तुम फॉरेस्ट काट कैसे दिए, हम लोग सांस नहीं ले पा रहे हैं, तुमको पैसा भी देते हैं हम। तो यहाँ पर फॉरेस्ट की भी कटिंग आप नहीं कर सकते हैं। तो अब बचता है कुल मिलाकर के जो एरिया नॉन ग्रेजिंग लैंड्स है। अब वहाँ पर कोशिश की जाती है कि लो भाई अर्बनाइजेशन के लिए यहाँ से लैंड निकाल लेते हैं और यहाँ से जो है हम लोग फॉरेस्टेशन या जो भी काम करना है उसको करेंगे। दूसरी ओर जो डेवलप्ड वर्ल्ड्स है उनका अलग से भी प्रेशर है कि भैया आप फॉरेस्ट नया नहीं लगा रहे हो, आप फॉरेस्ट को कटिंग करते जा रहे हो या फॉरेस्ट को रीबिल्ड नहीं कर रहे हो, तो आप केवल वादे कर देते हो अपने एनडीसी में कि हम जो है इतना कार्बन हटा देंगे उतना कार्बन हटा देंगे, लेकिन आप कर कुछ नहीं रहे हो। सो इसीलिए गवर्नमेंट को दिखाना पड़ता है that we are actually implanting plants also. तो इसके लिए सोशल फॉरेस्ट्री, न्यू फॉरेस्ट्री, इस तरह का काम करने होते हैं सोशल फॉरेस्ट्री टाइप के, ताकि जो होता है एक तो फॉरेस्ट कवर भी बढ़ जाए, दूसरा इंडिया बाहर मतलब कि ग्लोबल प्लेटफॉर्म पर कुछ कहने लायक रहे। केवल डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी कह करके आप ज़्यादा टाइम नहीं रह सकते हैं, कुछ आपको काम करके भी दिखाना होगा। तो वो काम यहाँ से किया जा रहा है। That is again not sustainable, because जो एरिया आप उठा रहे हो अगेन वो पूरी तरीके से सस्टेनेबल तरीका तो नहीं कहा जाएगा। The area presently under pasture and other grazing land is not sufficient keeping in view the large population of livestock in the country. तो जितनी livestock आज की डेट में प्रेजेंट है उसके हिसाब से अगर हम पास्चर लैंड या फिर ग्रेजिंग लैंड को देखेंगे तो सफिशियंट नहीं है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ी हो ही जाएगी। About one third of the total reporting area जो कि हिमाचल प्रदेश में है वो अंडर पास्चर ही है। The proportion varies from 4% to 10% in Madhya Pradesh, Karnataka, Gujarat, Rajasthan, Maharashtra, Gujarat, Odisha. मतलब आपको प्लेटो रीजन में आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। It is less than 4% in the remaining part of the country. तो ये आपके पास डेटा है and this is kind of fact, इसको याद रखिएगा, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ें तो नेक्स्ट आती है हमारी कि land under miscellaneous tree crop, कि land under miscellaneous tree crop किस तरीके से चल रहा है। तो ये देखिए ऑल कल्चर, जितने भी कल्चरेबल लैंड्स हैं which is not included under net sown area but is put to some agricultural use. Land under जैसे कि जो कैसुआरिना ट्री हो गई या फिर थाचिंग ग्रासेस, बैम्बू बुशेस, मतलब ऐसी क्रॉप्स, ऐसी जो प्लांट्स जो कि एक तरीके से डायरेक्टली आप यूज़ नहीं कर सकते हैं खाने पीने की चीज़ों के लिए, तो ये चीज़ें होती हैं। <clears throat> Which is not included under orchard as classified under this category. तो ये चीज़ें होती हैं। Land under this category defined sharply, ये गिरते आ रही है। 19.8 मिलियन हेक्टेयर जो पहले थी वो अब गिर करके 4.64 पे चली गई है और इस तरीके से लगातार इसका जो परसेंटेज है वो गिरते ही जा रहा है। तो नियर अबाउट 7% से इसकी परसेंटेज जो है वो गिर रही है। डेटा उतना इंपॉर्टेंट नहीं है because again this is not as such much more relevance in geography optional. केवल एक आइडिया लेना है कि हाँ ठीक है, ये सब कुछ क्रॉपिंग्स होते हैं, सब कुछ एरियाज होते हैं, सब कुछ प्लांट्स होते हैं जिनको, जिनकी संख्या गिरते आ रही है और इनकी संख्या कंट्रीब्यूशन जो है वो काफ़ी कुछ सिग्निफिकेंट खास है नहीं इंडिया के केस में। इनफैक्ट जितने भी फ्रूट्स वगैरह हम लोग ऑर्चर्ड वगैरह लिखा गया है तो जितने भी फ्रूट्स वगैरह होते हैं वो हम लोग इम्पोर्ट ही करते हैं, चाहे वो कहीं से भी कर रहे हों, ठीक है। After that juncture the area under miscellaneous tree crop and grows has shown varying trend and stood at 3.62 million hectare or 1.2% of total reporting area. Odisha has the largest area and इसका डेटा दिया हुआ है। इसी तरीके से उत्तर प्रदेश का एरिया, बिहार का एरिया, कर्नाटक हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, असम हो गया, तमिलनाडु हो गया, तो इन सब के एरिया भी दिए गए हैं। देखिए डेटा याद रख पाना बहुत ही इम्पॉसिबल टास्क है। इवन, uh, इसको आप कितना भी आप कोशिश करेंगे याद करने की, दिस इज़ नॉट पॉसिबल। तो इसमें कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स केवल जो हैं वो आप याद कर सकते हैं, जैसे कि सबसे ज़्यादा कहाँ का है तो आप बता देंगे उड़ीसा का है। तो इसका आप अगर परसेंटेज याद रखना चाहें या एरिया याद रखना चाहें तो आप रख सकते हैं, दैट इज़ ऑल। इसके अलावा कोई अलग से याद मत करिएगा। आगे हमारे पास कल्चरेबल वेस्टलैंड आ जाती है जो 3-4 साल के लिए जो है, छोड़ा जाता है, मतलब कि जहाँ पर जो है फर्टिलिटी या फिर कह लीजिए फर्टिलिटी रीबिल्ड या फिर क्रॉपिंग नहीं करते हैं, तो यहाँ पर अपने आप घास फास जो भी होती है वो उग जाती है। तो wasteland survey and reclamation committee define culturable wasteland किस तरीके से, डेफिनेशन है याद कर लीजिएगा कि land available for cultivation available है but not used for cultivation for reason और the other, this land was used in the past, लेकिन आज की डेट में छोड़ी गई है कुछ कारणों से, उसमें से एक कारण है fertility rebuild. It is not being used at present due to such constraint to because of lack of water, salinity, alkalinity of the soil, soil erosion, water logging या unfavorable physiographic position of human neglect. तो कुछ कारणों के कारण से छोड़ा गया है, उसी को बोलते हैं कल्चरेबल वेस्टलैंड। इन वेस्टलैंड में कई सारे नाम दिए गए हैं, लोकल नाम है जैसे रेह, भूर, ऊसर, खोला, ट्रैक्ट ऑफ उत्तर प्रदेश, इसी तरीके से पंजाब, हरियाणा, इन सब एरियाज में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। But had to be abandoned due to some deficiency in the soil resulting from faulty agricultural practice, या कोई काम गड़बड़ कर देते हैं तो उसको छोड़ दिया जाता है। This decline in the wasteland is due to some land reclamation scheme and, uh, launched in India after independence. One sixth of the total reporting area in Goa is termed as culturable wasteland. इसी तरीके से राजस्थान में है, उत्तर प्रदेश में है, बिहार में है, मेनली सारे रीजन्स में लगभग लगभग पाई जाती हैं।
सबका परसेंटेज दिया गया है। ये परसेंटेज अगर आप याद रखना चाहें तो याद रख सकते हैं and this will give you edge over the other students. तो ये एक एक्स्ट्रा फैक्ट है जो आप याद कर सकते हैं। However, the interest of long-term conservation and maintenance of, uh, eco balance, this land should be put under afforestation and should under crop cropping. National remote sensing के ज़रिए Hyderabad is, uh, making uh, valuable contribution in mapping the wasteland. तो हो क्या रहा है, जैसे हमारे पास होती है GIS, इस GIS के बेसिस पे हम लोग अब जियो टैगिंग करना शुरू कर दिए हैं, जो भी फॉरेस्ट है या जहाँ पर भी जिस भी तरीके की लैंड अवेलेबल है, कल्चरल वेस्ट लैंड हो गई या जो कुछ भी हो गई, तो इसके through and national remote sensing के थ्रू जो होती है हम इनकी एक ओवरऑल मैपिंग कर लेते हैं और उस मैपिंग के थ्रू जो भी चीज़ें ज़रूरत होती हैं उस ज़रूरत को हम लोग फिर देख लेते हैं और उसी के बेसिस पे गवर्नमेंट भी एक्शन लेती है। आगे अगर देखा जाए तो wasteland survey and reclamation committee define culturable wasteland as the land available for cultivation but not use for cultivation. ये सब चीज़ें हम लोगों ने देख लिया है। So I guess this slide is getting repeated, ये रिपीट हो गई है। फैलो लैंड के बारे में इसी तरीके से बात करें तो जो एक साल के लिए या दो साल के लिए छोड़ी जाती है, जिसको हिंदी में परती बोला जाता है, इसी को बोलते हैं फैलो लैंड। और ये आज से नहीं है, ये एक्चुअल में मुगल टाइम से ही चलती आ रही है। एक साल दो साल के लिए छोड़ दिया जाता है, फिर वापस से उस पर जो भी एग्रीकल्चरल एक्टिविटी करनी है वो की जाती है। This category include all the land which was used for a cultivation but is temporarily out of cultivation. दो टाइप के होते हैं, एक होता है जो करंट फैलो होता है जो अभी भी छोड़ा गया होता है, और fallow other than current fallow. Fallow जो एक साल के लिए होते हैं उसको करंट बोलते हैं और जो दो या पाँच साल के लिए होते हैं उसको अदर देन करंट फैलो बोला जाता है। Fallow land is left uncultivable for 1 to 5 years to help soil recoup its fertility in the present and natural way, and depending upon the nature of the soil and, uh, nature of farming, किस तरीके की फार्मिंग करने वाले हैं। There have been varying trend in the extent of current fallow, but it has recorded as increase from 10.68 million hectare to 14.79 million hectare, तो इंक्रीज देखने को मिला है। अब देखिए जो भी इंक्रीज या डिक्रीज है वो हम लोगों ने एक, अ, पाई चार्ट आगे इंक्लूड किया हुआ है, तो उसके थ्रू भी आप याद रख सकते हैं कितना परसेंट इंक्रीज हुआ या क्या घट रहा है। Since then the trend has been variable and it was 10.1 million hectare, largest area of, uh, over 2.5 million hectare of a fallow land other than current fallow, and is it is in, uh, Rajasthan, followed by 1.4 million hectare in Andhra Pradesh and over 1 million hectare in Maharashtra. तो इस तरीके से कुछ कुछ डेटा दिए गए हैं, इस डेटा को आप याद करना चाहे तो याद कर सकते हैं, otherwise, uh, I would not, uh, recommend कि आप ये सब चीज़ें याद करिए। There is a need to reduce the extent and frequency of fallow land in order to increase agricultural production. This is very important. लेकिन at the same time it is very important कि आप फैलो लैंड को कुछ दिनों तक छोड़िए, क्योंकि ये सस्टेनेबल तरीका भी है।
अगर आप उस पर कोई एक्सटर्नल एजेंट के थ्रू फर्टिलाइज़र या फिर पेस्टिसाइड या किसी के थ्रू अगर फर्टिलिटी को वापस से रिक्लेम करने की कोशिश करते हैं तो देखिए this is not a natural process. और कोई भी चीज़ अगर अननेचुरल होती है तो उसका एक हमें आफ्टर इफेक्ट देखने को मिलता है और यही आफ्टर इफेक्ट हमें एक बैरन लैंड के रूप में आगे दिखा सकता है। सो एक अलार्मिंग इशू हो सकता है आगे जाकर के। This can be done by proper dose of fertilization, providing irrigation facilities, crop rotation, crop combination, several other similar farm techniques. तो ये सब काम करके हम लोग ऐसे कर तो सकते हैं, but again this will not be sustainable. अब ये देखिए एक पाई चार्ट दिया हुआ है जहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारे नेट सोन एरिया है, इस नेट सोन एरिया का 42% पहले 50-51 में था, अब वो बढ़ करके 46% हो गया है 2009, अ, दिस 2000 के टर्म में। इसी तरीके से अगर हम लोग फॉरेस्ट का देखेंगे तो फॉरेस्ट देखिए 14% था, वो अब बढ़ करके 23% नियर अबाउट हो गया है। इसी तरीके से अगर हम लोग देखें कि हमारा नॉट अवेलेबल फॉर कल्टीवेशन जितनी लैंड है वो 17% थी, अब वो घट करके 14% में हो गई है। तो यहाँ पर दो चीज़ें हुई हैं, या तो ये इलाके डाइवर्ट कर दिए गए हैं अर्बनाइजेशन के लिए, या फिर इन इलाकों में कुछ एक्सटर्नल एजेंट के थ्रू वापस से एग्रीकल्चर करनी शुरू कर दी गई है। क्योंकि देखिए परसेंटेज इंक्रीज हुआ है तो कहीं ना कहीं से तो परसेंटेज आया होगा तभी ना इंक्रीज हुआ है। Pasture land and tree crop के बारे में बात करें तो देखिए 9% होता था, ये घट करके 4% हो गया। अगेन सेम चीज़ अर्बनाइजेशन या फिर एग्रीकल्चर में डाइवर्ट कर दिया गया है। कल्चरेबल वेस्टलैंड के बारे में बात करें तो देखिए पहले 8% थी, वो अब घट करके 5% हो गई है। सेम दोनों पॉसिबिलिटीज। एंड लास्ट में फैलो लैंड जो पहले 10% हुआ करता था वो अब 8% पे चला गया है। सेम वही एग्रीकल्चर के कारण से। अब देखिए यही रीज़न है कि जो नेट सोन एरिया है वो हमारा बढ़ता गया है। तो ये इलाका है, यही रीज़न है जिसके कारण से हमारी चीज़ें हैं। I would recommend you to memorize this, रट्टा मार लीजिएगा, this is very important and, uh, ये कहीं पर भी आप यूज़ कर सकते हैं, चाहे वो इकोनॉमिक्स का पेपर हो, चाहे Geography Optional का पेपर हो, चाहे एसए का पेपर हो। क्योंकि एग्रीकल्चर पे देखिए एक एसए आना लगभग तय रहता है। इसके अलावा आप इसकी जो भी एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी है या जो भी एग्रीकल्चरल प्रैक्टिस है वो तो आप कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं, सो ये इंपॉर्टेंट होगा। बाकी हमारे इस, अ, इंडिया मैप पे दिखाया गया है कि यहाँ पर लैंड यूज़ किस तरीके से है। अब जैसे यहाँ पर लिखा गया अरेबल लैंड क्या है, फॉरेस्ट कैसा है, वेस्टलैंड कहाँ है और मेजर अर्बन सेंटर्स किस तरीके से बने हुए हैं। तो अगर आप देखेंगे तो फॉरेस्ट आपको मेनली दिखेगा इस माउंटेन वाले इलाके में, ये जो माउंटेनियस इलाका है यहाँ पर आपको फॉरेस्ट दिख जाएगा। इसके अलावा सेंट्रल में दिख जाएगा, यहाँ पर कई सारे फॉरेस्ट है। इनफैक्ट छत्तीसगढ़ वगैरह वाला जो रीजन है काफ़ी फॉरेस्ट है। वेस्टर्न घाट के पास में आपको फॉरेस्ट मिल जाएगा। नीलगिरी के पास, ये देखिए नीलगिरी का एरिया, ये नीलगिरी का इलाका हो गया। तो इस तरीके से हमारे पास काफ़ी ज़्यादा हमारे पास लैंड है, फॉरेस्ट है, ठीक है।
अब हमारे पास वेस्टलैंड कहाँ कहाँ पर है, तो वेस्टलैंड अगर आप देखेंगे तो देखिए जितने इलाके आपको दिख रहे हैं मेनली वो वेस्टलैंड के ही इलाके हैं। तो these are the इलाका ऑफ वेस्टलैंड। वेस्टलैंड तो ये सब कल्चरेबल वेस्टलैंड है, जहाँ पर एनिमल हस्बेंड्री ज़्यादा होगी वहाँ पर हमें वेस्टलैंड मिलेगा। बाकी जितना बचा हुआ एरिया है वो सारे एरिया अरेबल हैं, सारी जगहों पर खेती होती है। वही अगर बात करते हैं कि नेट सोन एरिया का क्या हिसाब किताब रहा है, तो नेट सोन एरिया का हिसाब किताब में अगर आप देखेंगे तो देखिए सबसे ज़्यादा जो नेट सोन एरिया रहे हैं वो हमें इस रीजन में देखने को मिले हैं। सॉरी, इस रीजन में नहीं, इस रीजन में बंगाल का इलाका या फिर जो मेनली ये ग्रीन रिवोल्यूशन वाला जो एरिया है इस इलाके में हमें सबसे ज़्यादा देखने को मिला है। सेकंड नंबर पे जो हमें देखने को मिला है वो बाकी बचे हुए जो पोर्शन है यहाँ पर देखने को मिल गया है। इसी तरीके से हमारी सबसे कम ये जो माउंटेनियस इलाके हैं यहाँ पर सबसे कम हमें देखने को मिली है। बाकी तो खैर एक ओवरऑल व्यू आप देख ही सकते हैं इस मैप के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट मैप है एंड यूज़ कर सकते हैं आप इसका। बाकी हम लोग देख लेते हैं कि आखिर में लैंड यूज़ जो इंडिया में है वो किस तरीके से इनका पैटर्न में चेंज हुआ है। तो इनके जो पैटर्न में चेंज हुए हैं उसके बारे में अगर देखें तो टोटल इफेक्टिव या फिर जो रिपोर्टिंग एरिया है वो नियर अबाउट 304.6 मिलियन हेक्टेयर है और ये अलग-अलग कैटेगरी में रखा गया है। जैसे अभी एक नेक्स्ट पेज पे एक टेबल है, उसके बेसिस पे हम लोग देख सकते हैं कितना कैटेगरी किस में रखा गया है और क्या चेंजेस आए हैं। Land resource constitute the most important natural wealth of a country, hence the proper utilization of land resource is really very important for people of country. क्योंकि जब अगर ये एग्रीकल्चर ऐसी एक्टिविटी है जो ब्लेसिंग है अगर इंडिया के लिए, तो सीधी सी बात है उस ब्लेसिंग का यूज़ करना चाहिए। अब ऐसा तो है नहीं ना कि अगर आपको वरदान दे दिया जाए कि आप IAS बन सकते हैं और आप कहेंगे नहीं यार पढ़ेंगे, मन नहीं कर रहा है मेरा IAS बनने को, किस बात का वरदान, तो कोई काम नहीं रह जाएगा वरदान का। सो ये काम है। अब यहाँ पर देखेंगे क्लासिफिकेशन किस तरीके से की गई है लैंड की। तो in India the classification of land has its root in agricultural stats. For a few years after the country's independence, land in India was broadly categorized into five category, जैसे कि एरिया अंडर फॉरेस्ट हो गई, अवेलेबल फॉर कल्टीवेशन हो गया, अनकल्टिवेबल हो गया, फैलो हो गई, current area under current fallow हो गई, नेट सोन एरिया हो गया। तो ये मेनली पांच तरीके थे। However, it was soon realized that such a classification did not give a clear picture. This is not a clear picture of the actual area under different category. अब इसके लिए फिर क्या हुआ कि यार चलो वापस से फिर से रीप्लान करते हैं। तो इन्होंने वापस से रीप्लान किया और अलग-अलग कैटेगरी में किया। जैसे एक फॉरेस्ट था, फॉरेस्ट को ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। एक कैटेगरी निकाला गया कि भैया जहां पर हम खेती नहीं कर सकते हैं, बैरन लैंड है, कहीं तो अर्बनाइजेशन के लिए डाइवर्ट करना पड़ेगा, सो एक इलाका हो गया। Land put to non agricultural use, जो कि नॉन एग्रीकल्चर के लिए हो गया। कल्चरेबल वेस्टलैंड हो गई, परमानेंट पास्चर हो गया, जो परमानेंट पास्चर रखा जाएगा जहाँ खेती वगैरह की जगह पे लाइव स्टॉक के लिए, फूड वगैरह के लिए रखा जाएगा, ग्रेजिंग लैंड हो जाएगा। इसके अलावा miscellaneous tree crop and groves not included in net sown area, फिर current fallow, other fallow and net sown area. इस बेसिकली नौ तरीके की कैटेगरी में इनको डिवाइड किया गया और इसी के बेसिस पर जो है स्टडी की जाती है। तो यहाँ पर बेसिकली वो आ, कुछ तरीके लिखे गए हैं जिसके बेसिस पे कंपैरिजन किया गया। जैसे नेट सोन एरिया जो 43 था बढ़ करके 48 हो गया, तो यहाँ पे इंक्रीज देखने को मिलता है। अगर नॉट कल्टीवेशन के लिए जो एरिया है वो घट गया है, यानी कि अब कल्टीवेशन में ज़्यादा लिया जा रहा है, भाई नंबर बढ़ाए तो कहीं से बढ़ा तो होगा। फॉरेस्ट का इलाका अगेन ये भी बढ़ा दिया गया है। फैलो लैंड का इलाका घटा दिया गया है क्योंकि सब एग्रीकल्चर में चली गई है। जो कल्टीवेबल नहीं है उसका परसेंटेज भी काफ़ी ज़्यादा गिरा दिया गया है क्योंकि ये भी एग्रीकल्चर में चली गई है। तो ये बेसिकली ये भी डेटा है, ये भी आपके लिए टेबल है, याद करने लायक है। अब हम लोग देख लेते हैं कि क्या पैटर्न में चेंजेस आ रहे हैं। तो significant spatial and temporal changes have been noted in the land use pattern in India. काफ़ी अच्छा खासा चेंज देखने को मिला है। Radical change have occurred in all part of India. अब देखिए ग्रीन रिवोल्यूशन का इफेक्ट भले ही कुछ एरियाज में हो, लेकिन हमें जो चेंजेस है वो rapidly throughout the India देखने को मिला है। The change in agricultural land use are substantial in the areas where green revolution has been successful. तो ये तो खैर आपको पता ही है, जहां ग्रीन रिवोल्यूशन हुआ है वहां पे खतरनाक ही चेंज हमें देखने को मिला है। हालांकि there is a slight decline from the nineteen nineties, क्योंकि अगेन ज़्यादा लोग फिर एग्रीकल्चर की जगह पर बाकी दूसरी एक्टिविटीज़ में चले गए थे, क्योंकि एग्रीकल्चर को देखिए काफ़ी प्रोटेक्शनिस्ट पॉलिसीज़ देनी पड़ती हैं, बिजनेस ओरिएंटेड नहीं होता है, कंडीशंस और इनपुट्स नहीं है, साइंटिफिक नॉलेज यहाँ पर लैंड तक नहीं आ पाती है। तो इस तरीके से फॉरेस्ट कवर वगैरह बढ़ाया गया, 14% से लेकर के काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया गया, 23.5% हो गया है। The increase in forest cover just mean an increase within the demarcated area for forest. There has been a rise in area that is double cropped and multiple cropped. तो जो रिले क्रॉपिंग वगैरह है या फिर कह लीजिए इंटेंस क्रॉपिंग है वो करनी शुरू हो गई है। Agricultural land use has recorded substantial changes. Area under wheat and rice has increased, क्योंकि सीधी सी बात है एमएसपी इसका काफ़ी ज़्यादा मिलता है। एमएसपी बाकी पल्सेस, मिलेट्स और इनका भी मिलता है, लेकिन ये रिलेटिवली दाम इनका कम होता है, तो इसलिए ज़्यादा इसमें फेवरेबल नहीं होती है। तो जितने भी फार्मर होते हैं वो कहते हैं भैया चलो चावल दाल ही केवल उगाओ, मतलब कि चावल एंड गेहूं उगाओ, जिससे कि एमएसपी ज़्यादा मिलेगा, ज़्यादा मुनाफा होगा और ज़्यादा प्रोटेक्शन में रहेंगे। अब एमएसपी के कारण से आप लोग देख सकते हैं the kind of problem the country is facing. ठीक है, तो wastelands are degraded land, underutilized, suffering from lack of proper soil and water management, brought under vegetative cover with a reasonable effort. तो इसका भी आगे दिखाया गया है क्या हिसाब किताब है। As the economy grow, land use pattern also change. जैसे जैसे सीधी सी बात है, इकोनॉमी अगर बदलती है, सर्विस ओरिएंटेड, मैन्युफैक्चरिंग ओरिएंटेड होती है, तो कहीं से तो वो जनता माइग्रेट हो रही होगी, वो है mainly agriculture. Even Economic Survey में ये चीज़ दिखाई गई है कि people are continuously moving away from agriculture and that is why feminization of agriculture हो गया है। 2017 के Economic Survey में ये चीज़ कही गई थी, फेमिनाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर।
As a result land is being put to use in areas other than agricultural. Um, agriculture is increasingly becoming used for building purpose, urbanization या अदर अर्बन एरिया के थ्रू बनते आ रही है। Pasture land is declining as a result of pressure from agriculture. हम लोग बातें कर रहे हैं लैंड यूज पैटर्न किस तरीके से बदल रहा है, तो आप बदलाव देख सकते हैं कि किस तरीके से मॉडर्नाइजेशन हो रहा है, किस तरीके से न्यू इंडिया बन रहा है। तो ये चीज़ है जो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। आगे बात करें तो लैंड एक ऐसा स्केर्स रिसोर्स है जिसकी सप्लाई जो है वो काफ़ी फिक्स है हर एक प्रैक्टिकल पर। भैया हंड्रेड परसेंट कोई चीज़ अगर है ना घट सकती है ना बढ़ सकती है, तो आपको क्या है, इसको आप दूसरे दूसरे फॉर्मेट में केवल कन्वर्ट कर करके ही यूज़ कर सकते हैं, और यही चीज़ की भी जाती है। तो at the same time demand for the land various competitive purpose is continuously increasing with the increase in human population and economic growth. ज़्यादा लोग हो रहे हैं तो ज़्यादा लोग हो रहे हैं तो जनता घरों के लिए नई नई ज़मीन की डिमांड करेगी। एक तरफ इंडस्ट्रीज जो कि फलते फूलते आ रहे हैं तो नई इंडस्ट्री को इस्टेब्लिश करने के लिए डिमांड करेगी। जनता इसमें इंडस्ट्री वालों का साथ देगी क्योंकि उनको उसी के थ्रू एम्प्लॉयमेंट मिलेगा। तो लेकिन लैंड तो वही है, करेंगे क्या? तो जो भी लैंड अनयूटिलाइज्ड है उसको बेसिकली अर्बनाइजेशन और इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए यूज़ किया जा रहा है according to this report. Land use pattern quantity any way time is determined by several factors including size of human and livestock population. In fact Malthus theory भी यही कहती है कि we have to adjust, और ये एडजस्टमेंट ही करना पड़ेगा, अदरवाइज पीपल will go, मतलब ये मर जाएंगे फिर। तो the demand pattern, technology in use, culture, tradition, location, capability of land, institutional factors like ownership pattern, rights, मतलब कई सारी चेंजेस फिर हमें देखने को मिल जाती हैं। लेकिन इन चेंजेस में सबसे जो ज़्यादा इम्पैक्ट होता है, जिस पर सबसे ज़्यादा इम्प्लीकेशंस देखने को मिले हैं, वो है इकोलॉजिकल डिमेंशन, और ये कंटिन्यूअसली इग्नोर किया जा रहा है, जिसके कारण से डिजास्टर लाइक कंसिक्वेंसेज हमें देखने को मिल जा रही हैं। अगर अभी रिसेंट में देखेंगे तो अर्थक्वेक का आना, फ्लडिंग का आना, साइक्लोन्स का आना, ये सब काफ़ी कॉमन हो गया है, और कॉमन तो कॉमन, ये काफ़ी ज़्यादा डिजास्ट्रस भी हो गया है। The pattern of land utilization in India is indicated, बाकी आगे टेबल बनी हुई है उसमें दिखाया गया है। हालांकि this is not important, you can just skip it, this line, ये लाइन जो है वो गलत हो गई है। बाकी यहाँ पर दिखाया गया है किस तरह से क्या-क्या चीज़ें की जा रही हैं। एग्रीकल्चरल लैंड में अगर हम लोग देखें कि क्या हिसाब किताब रहा है, किस तरीके से चेंजेस वगैरह आ रहे हैं, तो agricultural land, note that the land suitable for agricultural production, both crop as well as livestock. It include net sown area, fallow land and land under miscellaneous tree crop and groves. Agricultural land in India total about 50% से भी ज़्यादा जियोग्राफिकल एरिया जो एग्रीकल्चरल लैंड के अंतर्गत ही आता है। इसमें छोटे बड़े अलग-अलग तरीके के लैंड अवेलेबल हैं।
And this is obviously काफ़ी ज़्यादा है as compare to the other countries of the world. इसमें कुछ चीज़ें दिखाई जाती हैं जैसे कि influence of favourable physical factors, extend, extension of cultivation to a large proportion of cultivable land. But because of large population of the country, the per capita arable land is very low. भाई सीधी सी बात है, पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है तो अगर आप डिवाइड करेंगे तो नंबर तो अपने आप कम हो जाएगा। लेकिन हालांकि ये नंबर की सिग्निफिकेंस उतनी खास होगी नहीं। क्यों? क्योंकि देखिए अगर हम लोग ये कहें 100 लोग हैं, ठीक है, 100 लोग हैं और हमारे पास रिसोर्स मान लेते हैं कि 50 है, तो रिसोर्स पर यूनिट अगर आप, अगर यहाँ पर अगर आप पर यूनिट वैल्यू निकालेंगे तो it will come like 0.5, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसमें से ये कहूँ कि इसमें 100 पीपल में 100 में 70 लोग ऐसे हैं जो चिकन वगैरह पर निर्भर हैं, ठीक है, चिकन वगैरह खाते हैं, तो अगर आप अभी भी 0.5 बोलेंगे तो this will not be significant data, ये सही नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इसमें से 70 लोग तो लाइव स्टॉक पे डिपेंडेंट है और लाइव स्टॉक मान लेते हैं कि 100 है या मान लेते हैं 140 इस्तेमाल करने के लिए, तो 140 में 70 करेंगे तो 2। अब यहाँ पर क्या है, 2 हो गई आपकी जो वैल्यू है वो लाइव स्टॉक के चक्कर में, और यहाँ पर fifty upon three, fifty upon thirty near about five by three आ जाएगा and this will come like 1.67। तो ये जो डेटा है 0.5 से 1.67 पे आ गया। तो कहीं ना कहीं जो हम लोग कैलकुलेशन कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं कैलकुलेशन में हमारी, कंसिडरेशन में हमारी दिक्कत है। तो ये चीज़ हमें देखने की ज़रूरत है। तो ये हम नहीं कह सकते हैं कि ये पूरी तरीके से dependent only on the agriculture है, तो there are some other alternatives also. इसमें से कुछ ऐसे भी लोग होंगे जो कहेंगे नहीं नहीं हम ये 50 में से वही खाना केवल खाएंगे जो ऑर्गेनिक होगा, तो उनका अलग नखड़ा रहेगा। तो ये वही लोग हैं जो चाय पीते हैं लेकिन कॉफ़ी बताते हैं, तो that is the thing. तो यहाँ पर क्या है कि एग्रीकल्चर में दिखाते हैं कि 0.16 hectare against the world average of 0.24 hectare. यही हमारा सबसे बड़ा लॉस हो जाता है क्योंकि हमारी पॉपुलेशन बहुत खतरनाक है। About 15% of the sown area is multi cropped. कोशिश की जा रही है कि हम लोग आगे कुछ बढ़ा सकें, लेकिन अगेन एक लिमिटेशन हर चीज़ की होती है, अदरवाइज अगर उसको ज़्यादा यूज़ करेंगे तो it will go barren land. While most of the multi-cropped area is irrigated, only one-fourth of the gross cropped area is irrigated. तो एक तो इनपुट में ही प्रॉब्लम है, इरिगेशन में। The security provided by the irrigation facility is a major factor in intensive application of labour and other input to obtain high yields. Non agricultural land के बारे में अगर बात किया जाए तो यहाँ पर कुछ चीज़ें लिखी गई हैं, जैसे कि लैंड अंडर फॉरेस्ट हो गया, परमानेंट पास्चर हो गया, या फिर नॉन एग्रीकल्चरल यूज़ के लिए जैसे अर्बनाइजेशन वगैरह के लिए यूज़ किया जाता है।
Land classified as cultivable, waste as well as barren land, तो ये सब चीज़ें भी हो जाती हैं। अगर हम लोग देखें कि आखिर में ये ट्रेंड में जो बदलाव आ रहा है ओवरऑल क्या हम इससे कंक्लूड कर सकते हैं, तो इसे कंक्लूजन ये कर सकते हैं कि out of the total geographical area land use stats were available for रफली 284 मिलियन हेक्टेयर, ठीक है, जो कि आगे जा करके बढ़ गया है 306 हो गया। तो 284 से हमें 306 एक लैंड यूज पैटर्न में हमें मतलब इंक्रीज देखने को मिल जाता है। Area under forest include all the land classed as forest under legal enactment dealing with the forest और administered as forest, whether state owned और प्राइवेट या फिर किसी भी तरीके से अगर हम लोग देखते हैं तो फॉरेस्ट के अंतर्गत में आ जाती है। The crop area rose in the forest and, uh, जैसे ग्रेसिंग लैंड्स। अब जैसे होता क्या है कि कई सारे प्राइवेट एरियाज भी हैं, कई लोग हैं जो अपना बाउंड्री वगैरह करा करके वहाँ पर अपनी पेड़ पौधे उगा रखे हैं, तो ये भी तो फॉरेस्ट के ही अंतर्गत में आ गया, ठीक है। हालाँकि फॉरेस्ट कवर या फॉरेस्ट एरिया नहीं है, लेकिन अगेन प्लांटेशन तो है ही, तो ये इलाका हालाँकि एक तरीके से नॉन एग्रीकल्चरल ही है, लेकिन ये फॉरेस्ट के अंतर्गत में, इस कारण से हमें फॉरेस्ट में इंक्रीज देखने को मिल जा रही है। There has been perceptible increase in the forest area up to the year 1999 and 2000, और बाकी it has increase from 40.48 million hectare से 69 हो गई है। काफ़ी अच्छा एक इंक्रीज देखने को मिला है और ये इंक्रीज जो है वो नियर अबाउट 23% का हो गया है अब। It is apparently indicative of a healthy land use management. However, literature indicate that this is not suggestive as a real increase of land, क्योंकि कहीं ना कहीं जो होती है इसकी जो डैमेज है वो काफ़ी ज़्यादा है और ये एक पूरी तरीके से आप ये नहीं कह सकते हैं कि पूरी तरीके से सही है। देखिए, क्योंकि एक छोटा सा एग्जाम्पल जो यहीं पर लिया गया है, जब मान लेते हैं कि आपने कैलकुलेशन की और इनफैक्ट आज की डेट में जो कैलकुलेशन की जा रही है वो I R N S S यानी कि रिमोट सेंसिंग के थ्रू की जा रही है, सैटेलाइट का डेटा लिया जा रहा है। अब मान लेते हैं कि आपने फॉरेस्ट में देखा कुछ तो रियल फॉरेस्ट है, रियल फॉरेस्ट मतलब कि जहाँ पर जंगली जानवर वगैरह सब कुछ मिल जाएंगे, रियल फॉरेस्ट है। फिर इसमें से कुछ होंगे जो प्राइवेट प्रॉपर्टी पे बनाए गए होंगे, जैसे मान लेते हैं कि हमारा कोई ज़मीन मान लीजिए है और मैं अगले 10 साल में कोई प्लान नहीं है घर बनवाने का, केवल ज़मीन खरीद के रखना था। मैंने क्या किया, यहाँ पर सागौन के मैंने पेड़ लगवा दिए, सागौन के पेड़ लगे। अब इसके बाद से गवर्नमेंट ने देखा, गवर्नमेंट का सैटेलाइट देखा, उसके बाद से ये कहा कि चलो भैया फॉरेस्ट में इंक्लूड हो जाओ तुम भी, एरिया तुम्हारा बहुत बड़ा है। लेकिन हुआ क्या कि 5 साल बाद मैंने देखा कि यार सागौन के पेड़ बड़े अच्छे अच्छे हो गए हैं, बड़े बड़े हो गए हैं, चलो इसको बेच देते हैं। और चूंकि ये प्राइवेट प्रॉपर्टी पे है, then I can cut this, uh, cut these plants, these trees. क्यों? क्योंकि ये प्राइवेट है, मेरे खुद के हैं तो मैं काट सकता हूँ। अदरवाइज फॉरेस्ट पॉलिसी में ये चीज़ फॉर मना किया गया है कि काट नहीं सकते हैं अगर वो सरकारी है या फिर सरकारी ज़मीन पे है तो। तो इसको मैंने कट कर दिया, अचानक से एक significant amount of the proportion, uh, forest का तुरंत खत्म हो गया। सो, इसी वजह से ये कहा जा रहा है कि लिटरेचर में दिस इज नॉट सजेस्टिव, क्योंकि ये इंक्रीज एक्चुअल में इंक्रीज नहीं मानी जाएगी, क्योंकि ये कहीं ना कहीं टेम्पररीनेस इसके अंदर में है।
अब देख लेते हैं कि आखिर में क्या क्या लैंड रिफॉर्म्स किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा। तो इस गवर्नमेंट के द्वारा जो लैंड रिफॉर्म्स की गई है, these are very important and सीधे सीधे क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में। कुछ यहाँ पर चार पांच चीज़ें की गई हैं, जैसे एक किया गया अबॉलिशमेंट ऑफ इंटरमीडियरीज। अब जैसे क्या है कि हमारे पास जब कॉलोनियल लॉज थे तो वहाँ पर महलवारी, रेतवारी एंड ज़मींदारी प्रथाएं चलती थी, वहाँ पर अलग अलग तरीके से रेंट वगैरह वसूला जाता था। तो अबॉलिशन ऑफ जमींदारी सिस्टम करने से यही हुआ कि it is the first important legislation was the abolition of zamindari system which removed the layer of intermediaries who stood between the cultivation and the land. तो जो मिडिल मैन का फंडा था वो मिडिल मैन का फंडा खत्म कर दिया गया। Reform was relatively most effective than the other reforms, for in most areas it succeeded in taking away the superior rights of the zamindar over the land and weakening their economic and political factors. तो यहाँ पर कुछ और भी चीज़ें हो गई। एडवांटेज इससे ये हो गया कि भाई सीधी सी बात है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो डायरेक्टली आ गए काम करने के लिए। अब इससे क्या है कि जो ज़मींदारी या जो भी टैक्स वगैरह देना था या जो भी प्रोड्यूस देनी थी वो अब सारी ख़त्म हो गई, जिसके कारण से लोग अब चैन से जी खा सकते थे। The abolition of intermediaries has led to end of a paras-, uh, parasite class. More lands have been brought to government possession for distribution to landless farmers. A considerable area of cul-, uh, cultivable wasteland and private forest belonging to the intermediaries has been vested in the state. बाकी और भी चीज़ें कर दी गई, डिसएडवांटेज भी कुछ हो गया, जैसे zamindar abolition did not wipe out land reforms और the tenancy या फिर शेयर क्रॉपिंग सिस्टम, जिसके कारण से आज भी कहीं ना कहीं एक एक्सप्लॉयटेशन का जो फॉर्मेट है वो बना हुआ है। इसके अलावा कुछ और भी फॉर्मेट है, कुछ इश्यूज भी हैं जिसके कारण से आप देख सकते हैं। Ultimately there is no as such a point to discuss. Main जो चीज़ है वो आप लोगों को समझ में आ गई। दूसरी जो चीज़ है वो है टीनेंसी रिफॉर्म। टीनेंसी में क्या है कि जमींदारी के बाद सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम थी वो थी टीनेंसी, उसके भी रिफॉर्म किया गया था। लैंड जो रेंट पे किया जाता टीनेंट के द्वारा during the pre independence period, it was very large, more than 50% हुआ करता था। टीनेंसी रिफॉर्म जो इंट्रोड्यूस किया गया था to regulate the rent, provide security of the tenure and confer ownership to tenants. With the enactment of legislation for regulating the rent payable for the cultivator, fair rent was fixed at 20 to 25% of the gross produce level in all the state except Punjab, Haryana, Jammu Kashmir and all that. अब देखिए कई बार लोगों को टीनेंसी रिफॉर्म समझ में नहीं आता है, जरा समझिएगा। सपोज I am industrialist, मान लीजिए मैं हूँ एंड, uh, मेरी कुछ ज़मीन है, मान लेते हैं ज़मीन एंसेस्टर ज़मीन है या फिर खरीदा गई ज़मीन है, जो भी ज़मीन है। तो मैंने क्या किया, फार्मर को मैंने दे दिया ज़मीन रेंट पे, ठीक है, टीनेंट बन गया। अब ये फार्मर जा रहा है, अपना कल्टीवेशन वगैरह कर रहा है, सब कुछ कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है।
अफवाहें उड़ा दी गई कि ये जो फार्मर है वो आपकी ज़मीन पर हथिया लिया है। लॉ में कहा गया है कि अगर 12 ईयर तक कोई भी इस तरीके का मुद्दा होता है, हथिया लिया गया है और कोर्ट केस हो जाता है और आप कोई संज्ञान नहीं लेते हैं, तो ये जो ज़मीन है उस फार्मर को चली जाएगी। तो इस कारण से हमेशा एक थ्रेट रहता है जो ओनर रहता है, उसको एक थ्रेट रहता है कि यार कहीं हमारी ज़मीन जो होता है इसके नाम ना हो जाए, कुछ ना कुछ ये मामला ना कर दें। तो इस कारण से क्या करता है ये जो ओनर है, ये लगातार जो फार्मर है या जो भी बंदा है उसको बदलता रहता है, कभी इसको दिया, कभी दूसरे को दिया, कभी तीसरे को दिया। तो इससे इनकी सिक्योरिटी नहीं हो पाती है कि भाई एक ही ज़मीन पर ये काम नहीं कर पाते हैं, क्योंकि ये लेबर टाइप के हो जाते हैं यहाँ पर। तो इस चीज़ को गवर्नमेंट ने अल्टीमेटली जो है इस बार के फार्म बिल ने भी एड्रेस किया है कि हाँ ठीक है, कभी भी इस तरीके का केस नहीं होने पाएगा। With the enactment of legislation for regulating the rent payable by the cultivator, fair rent जो है वो बना दिया गया कि ठीक है इतना होगा। The reform attempted either to outlaw tenancy altogether or to regulate rent to give some security to the tenant. West Bengal, Kerala, there was a radical restructuring of the agrarian structure that gave land rights to the tenant. तो इस तरीके से कुछ चीज़ें हैं, इश्यूज भी यहाँ पर कुछ कुछ चीज़ें हैं, इश्यूज को आप लोग पढ़ सकते हैं, ज़्यादा कुछ खास है नहीं एज सच, तो that is why we are not discussing much. ठीक है, नेक्स्ट जो चीज़ आती है वो आती है लैंड कंसोलिडेशन। अब जो मेन चीज़ है वो है लैंड कंसोलिडेशन या फिर लैंड सीलिंग। हर एक बंदे की अपनी लैंड सीलिंग लगा दी गई, अलग अलग स्टेट के लिए अलग अलग होता है, क्योंकि आपको भी पता है लैंड जो है वो एक स्टेट प्रॉपर्टी है, मतलब स्टेट लिस्ट में आता है। अब जैसे कुछ इलाकों में 12 हेक्टेयर रखा गया है, कुछ इलाकों में 16 हेक्टेयर रखा गया है, तो सबके लिए अलग अलग है। तो जब भी आप फॉर्म भर रहे होते हैं, मतलब मेंस की जब फॉर्म भरते हैं, डैफ भरते हैं, तो वहाँ पर आपको अपनी जितनी भी लैंड प्रॉपर्टी, जितनी भी चीज़ें होती है, सब कुछ दिखानी होती हैं। So that is the thing. तो लैंड सीलिंग लगा दिया गया कि हर एक बंदे के ऊपर में ठीक है इतनी ज़मीन से ज़्यादा नहीं रख सकते, और अगर इससे ज़्यादा होगी तो that will be again shared with the government, और गवर्नमेंट फिर उसे रीडिस्ट्रीब्यूट कर सकती है। तो ये काम किया गया। तो मैक्सिमम साइज जो होती है सब uh, निर्धारित कर दी गई। 1942 में एक कुमारप्पन कमेटी बनाई गई थी, और ये हिस्ट्री है तो उतना ज़्यादा कुछ खास नहीं, हिस्ट्री में आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो मेन जो चीज़ थी वो आप लोगों को बता दी गई है। जो इशू है वो आज की डेट में बेनामी ट्रांजैक्शंस का इशू है, मनी ट्रांसफ़र का एक तरीके से इशू बनते आ रहा है। तो ये सब कुछ इश्यूज हैं, लेकिन ये ज्योग्राफिकल नहीं है, so you can again skip it because the content that we have taken is actually geographic GS का कंटेंट। इसके बाद से नेक्स्ट जो चीज़ आती है वो आती है कंसोलिडेशन की। तो लैंड कंसोलिडेशन भी कर दिया गया है, अब डिजिटाइजेशन भी कर दिया गया है। तो इन सब चीज़ों को भी अगेन काफ़ी ज़्यादा एक सीन ऐसा हो गया है कि अब जो फार्मर है वो अपना जा करके लैंड रिकॉर्ड ले सकता है और उस लैंड रिकॉर्ड के बेसिस पे अपने राइट्स को जो है परस्यू कर सकता है। So that is the thing, काफ़ी अच्छी चीज़ कर दी गई है। सो ये चीज़ थी पूरी जो हम लोगों ने देखा। आगे हमारे पास जो नेक्स्ट टॉपिक है वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। बाकी अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप ईमेल कर सकते हैं अपने डाउट को। इसके अलावा अगर आप आंसर राइटिंग करते होंगे तो आंसर्स भी भेज सकते हैं अपने आंसर्स को इवेलुएट कराने के लिए, फीडबैक लेने के लिए। बाकी जो लोग भी इंटरेस्टेड होंगे ई गुरुकुल प्रोग्राम में या Test Series में या फिर Advanced Geography Course में, तो आपको ओरिएंटेशन वीडियोस दिख रही होंगी। बाकी हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.